अगर आप भी canada का pr लेना चाहते हैं, आप study visa में अप्लाई कर रहे हैं, work permit में अप्लाई कर रहे हैं, आपके स्पाउस canada में स्पाउस ओपन work permit में ट्राई कर रहे हैं, जहां आपके कोई रिलेटिव canada में हैं जो ऑलरेडी सिटीज़न है, pr हैं और आपने भी उनके बिहाफ पे अपनी pr की फ़ाइल लगाई हुई है, जहां आप डायरेक्ट एक्सप्रेस एंट्री में फ़ाइल लगाना चाहते हैं, पीएनपी में अप्लाई करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत खास हो सकती है। आपका जो canada का pr का सपना है वो कैसे आप अचीव कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको रास्ता बताऊंगा, आपको एक गाइडेंस मिल जाएगी कि आने वाले तीन सालों में किस visa कैटेगरी में या immigration की कैटेगरी में कितने लोग pr होने वाले हैं। और ये अनाउंसमेंट किया है खुद जो immigration मिनिस्टर हैं मार्क मिलर canada के, उन्होंने। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और आप किस किस कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं, कैसे आप pr तक पहुंच सकते हैं, पूरा का पूरा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट मेरी यही रहेगी कि आप हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें, क्योंकि ऐसी वीडियोस हम मेरी कोशिश होती है कि हमेशा आपके लिए लेकर आता रहूं। सबसे पहले बात करेंगे जो नया immigration levels plan announce किया है मार्क मिलर ने, उसमें क्या क्या चेंजेस हैं। अगर जो पहले के प्लान की बात करते हैं twenty twenty three, twenty twenty four और ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के लिए जो पुराने immigration मिनिस्टर थे canada के, मिस्टर शॉन फ्रेजर, उन्होंने अनाउंस किया था। उसमें अगर हम ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की बात करते हैं तो नंबर्स बिल्कुल सेम है, four lakh eighty five thousand approx लोगों को pr मिलेगी। जो अभी अनाउंस हुआ है उसमें भी सेम रहा है, नंबर में कोई चेंज नहीं आई, four lakh eighty five thousand लोग ही जाएंगे जिनको pr मिलेगी। अगर आप टोटल नंबर्स देखते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं लास्ट ईयर का नंबर देखता हूं canada में जो स्टूडेंट्स canada में एंटर हुए थे ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, अप्रॉक्स छः लाख लोगों को ट्वेंटी ट्वेंटी टू के इंटेक्स के लिए एडमिशन मिला था। अगर टोटल नंबर ऑफ visa देखें जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू में दिए गए, वो साढ़े आठ लाख के आसपास लोगों को, जहां स्टूडेंट्स को उन्होंने study visa दिया। उसके बाद work permit की बात करते हैं तो दो लाख के आसपास लोगों को work permit दिया गया ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। यानी कि अगर हम दोनों कैटेगरीज में मिलाते हैं तो साढ़े दस लाख के आसपास लोग एंटर हुए टेम्प्रेरी रेजिडेंस पे। अभी जो उनका एक साल का pr का जो टारगेट है वो है four lakh eighty five thousand. ये सब कुछ मिला के है, चाहे आपका फैमिली क्लास है, चाहे आपका इकोनॉमिक क्लास है, चाहे आप रिफ्यूजी में अप्लाई करो, मतलब जितने भी immigration की कैटेगरी है सब में मिलाकर टोटल canada एक साल में चार लाख पचासी हज़ार लोगों को pr करने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। तो आपका नंबर कैसे आ सकता है अगर आप सही visa कैटेगरी या immigration की कैटेगरी में अप्लाई करते हो, जहां पर नंबर ऑफ pr के चांसेस ज़्यादा हैं, तो वहां पर आपको ज़्यादा चांस मिलेगा। अगर हम टोटल कैटेगरी की बात करते हैं तो चार मेन कैटेगरीज आती हैं pr में। पहली इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक में क्या होता है कि अट्ठावन टू साठ परसेंट तक का टोटल जो टारगेट रहता है, जैसे चार लाख पचासी हज़ार है तो उसमें से दो लाख इक्यासी हज़ार एक सौ पैंतीस, two lakh eighty one thousand one hundred thirty five जो pr हैं सिर्फ इकोनॉमिक क्लास से होंगी। उसके बाद फैमिली क्लास की बात करते हैं तो फैमिली क्लास में लगभग एक लाख चौदह हज़ार लोगों को pr मिलने वाला है।
उसके बाद ह्यूमैनिटेरियन की बात करते हैं तो seventy six thousand one hundred fifteen लोगों को, रिफ्यूजी में बात करते हैं तो तेरह हज़ार सात सौ पचास लोग जो एज ए रिफ्यूजी अप्लाई करेंगे उनको pr मिलने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। अभी इकोनॉमिक क्लास की सबसे बड़ी चीज़ क्या है, पहले हम इसको आगे के जो टारगेट है उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। अगर ये जो टारगेट मैंने आपके साथ शेयर किए थे ये ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के हैं। अगर हम ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव की बात करते हैं तो इकोनॉमिक क्लास में आपका जो टारगेट है वो बढ़ जाएगा, three lakh one thousand two hundred fifty लोगों को pr मिलेगी और ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में भी three lakh one thousand two hundred fifty लोगों को pr मिलने वाला है। अगर मैं फैमिली क्लास की बात करता हूँ तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में एक लाख चौदह हज़ार और पच्चीस और छब्बीस में एक लाख अठारह हज़ार लोगों को pr मिलेगी। ह्यूमैनिटेरियन की बात करते हैं तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में जो नंबर ज़्यादा है यानी कि seventy six thousand one hundred fifteen, उसके बाद आने वाले दो सालों में जो काउंटिंग है इसमें कम हो जाएगी, seventy two thousand seven hundred fifty लोगों को ही pr मिलेगा दोनों सालों में, पच्चीस और छब्बीस में, यानी कि आने वाले सालों में इकोनॉमिक और फैमिली क्लास में ज़्यादा लोग आ सकते हैं। रिफ्यूजी में भी कम हो जाएगा। अभी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में तेरह हज़ार सात सौ पचास लोगों को रिफ्यूजी में pr मिलने वाली है, मगर आने वाले अगले दो साल यानी कि पच्चीस और छब्बीस में सिर्फ आठ हज़ार लोग ही रिफ्यूजी में अप्लाई कर कर pr ले पाएंगे। ये टारगेट है, इसको आगे पीछे थोड़ा बहुत वो एक्सपेक्ट करते हैं कि चालीस पचास हज़ार लोग ऊपर नीचे हो सकते हैं। जैसे चार लाख पचासी हज़ार है तो चार लाख पैंतीस हज़ार से लेकर पाँच लाख पच्चीस तीस हज़ार तक लोग को pr मिल सकता है। तो जो अप्रॉक्स उनका ये रहता है। अभी इसमें जो सबसे बड़ी कैटेगरी है इकोनॉमिक और फैमिली, इन दोनों के बारे में बात करेंगे क्योंकि सबसे ज़्यादा इन्हीं में जो pr होते हैं। इकोनॉमिक क्लास में जो सबका फेवरेट है एक्सप्रेस एंट्री और पीएनपी, ये दो कैटेगरीज हैं जो सबसे ज़्यादा लोगों को pr लेने में हेल्प करती हैं। एक्सप्रेस एंट्री में अगर हम पहले का डेटा देखते हैं चौबीस का, तो एक लाख दस हज़ार लोग आएंगे। दो लाख इक्यासी हज़ार में से एक लाख दस हज़ार लोग सिर्फ इकोनॉमिक्स में एक्सप्रेस एंट्री के थ्रू आ रहे हैं। उसके बाद जो पच्चीस और छब्बीस का है वहाँ पर एक लाख सतारह हज़ार लोगों को pr मिलने वाला है एक्सप्रेस एंट्री में चौबीस और पच्चीस में। अभी पहले क्या होता था, एक्सप्रेस एंट्री में बहुत सारे लोग जो ऑल प्रोग्राम स्पेसिफाइड जो ड्रॉ होते थे उसमें उनको pr मिलता था। अभी अगर हम पिछले दो तीन मंथ से चार मंथ से देखते हैं तो जो प्रोग्राम स्पेसिफाइड अभी ड्रॉ आ रहे हैं जिसमें मेडिकल का जहाँ हेल्थ हेल्थ कैटेगरी का आ गया, उसके बाद फ्रेंच का आ गया, उसके बाद एग्रीकल्चर का आ गया, तो इस तरह के जो I T का हो गया, इस तरह जो प्रोग्राम स्पेसिफाइड है उनमें अभी क्या होगा कि आने वाले दिनों में अगर आपके पास कोई स्किल होगी तो आप एक्सप्रेस एंट्री का बेनिफिट ले सकते हो, अदरवाइज़ बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए एक्सप्रेस एंट्री में pr ले पाना। कम से कम अगर आपका स्कोर चार सौ नब्बे के आसपास है तब आप ऑल प्रोग्राम स्पेसिफाइड में थोड़ा बहुत चांस देख सकते हो। इसके नीचे वाले जो लोग हैं उनके लिए आने वाले दिनों में थोड़ा मुश्किल होने वाला है।
उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ पी एन पी की, पी एन पी में भी बहुत बड़े नंबर्स में pr होता है। बहुत सारे लोग, अगर हम पहले की बात करते हैं जो four lakh eighty five thousand Sean Fraser ने किया था, तो उस समय एक लाख बारह हज़ार लोगों को pr मिलना था पी एन पी में, चार लाख पचासी हज़ार लोगों में से, मगर अभी थोड़ा कम कर दिया उन्होंने, एक लाख दस हज़ार लोगों को दो हज़ार चौबीस में, और उसके आगे एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार, यानी कि पच्चीस और छब्बीस में एक लाख बीस हज़ार लोगों को पी एन पी के थ्रू जो pr मिलने वाला है। पी एन पी में भी आप अपने अपने स्किल के अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हो, किस प्रोविंस में किस तरह की स्किल की ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग अगर आप अप्लाई करते हो तो आपके पी एन पी के चांस बने रहते हैं। उसके बाद इकोनॉमिक पायलट प्रोग्राम होते हैं, उसमें पहले बारह हज़ार लोगों को pr मिलना था, मगर अभी उसको कम कर दिया है, दस हज़ार आठ सौ पचहत्तर लोग रह जाएंगे जो चौबीस में pr ले पाएंगे, और जो आने वाले साल चौबीस और पच्चीस है वहाँ पर चौदह हज़ार सात सौ पचास लोगों को दोनों साल में पायलट प्रोग्राम। इसमें पायलट प्रोग्राम कौन से होते हैं, जो थोड़े कम समय के लिए उनकी तरफ से चलाए जाते हैं किसी स्पेशल नीड को पूरा करने के लिए। For example agri food pilot है जिसके लिए एग्रीकल्चर के लोग चाहिए उनको, उसके बाद केयर गिवर्स हैं उनका हो गया। इस तरह के जो छोटे समय के लिए पायलट प्रोग्राम चलाए जाते हैं किसी स्पेशल नीड को पूरा करने के लिए, उसमें कम से कम दस हज़ार आठ सौ पचहत्तर चौबीस में, चौदह हज़ार पाँच सौ, चौदह हज़ार सात सौ पचास और उसके आगे तेरह हज़ार सात सौ पचास लोग आने वाले तीन सालों में pr हो सकते हैं। जो अटलांटिक प्रोग्राम है उसमें पहले ग्यारह हज़ार पाँच सौ लोग थे, मगर अभी उसको कम कर कर अगर चौबीस की बात करते हैं तो वो पैंसठ सौ, आने वाले नेक्स्ट साल में पच्चीस में एटी फाइव हंड्रेड और छब्बीस में फिर पैंसठ सौ लोगों को pr मिलेगा। यानी कि अभी जो चांस है सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक क्लास में है। इकोनॉमिक क्लास में आप किस में जा सकते हैं, एक्सप्रेस एंट्री में जा सकते हैं, पी एन पी में जा सकते हैं, जहां पर सबसे ज़्यादा चांस है। आप कोशिश करिए कि इनकी क्या रिक्वायरमेंट है, कैसे आप इसको पूरा कर सकते हैं, कैसे आप अपना C R S score complete कर सकते हैं, कैसे आप पी एन पी ले सकते हैं, ताकि जो आपके pr के चांस ज़्यादा हो। अगर आप स्पेशल कोई पायलट में जाना चाहते हैं तो वहाँ पर थोड़ा सा अभी और ज़्यादा टफ रहेगा, और ज़्यादा कंपटीशन रहेगा और ज़्यादा आपको एफर्ट करने पड़ेंगे। इसके बाद फैमिली क्लास की बात करते हैं, क्योंकि फैमिली क्लास में भी बड़े नंबर्स में लोगों को pr मिलता है। फैमिली क्लास में सिर्फ वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जिनके कोई ब्लड रिलेशन में ऑलरेडी pr होते हैं या सिटीजनशिप में होते हैं, वो उनके स्पॉन्सरशिप पे उनको फैमिली क्लास में बुलाया जाता है। इसमें खासकर स्पाउस और जो आपके पार्टनर होते हैं वो जाते हैं, या आपके पेरेंट्स, ये दो ही लोग होते हैं जो जा सकते हैं। स्पाउस, बच्चे, पेरेंट्स जो सभी रहेंगे, ये एटी थाउजेंड का टारगेट था, अभी एटी टू थाउजेंड कर दिया है, यानी कि टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में इंक्रीज़ किया गया है। अगर पेरेंट्स की बात करते हैं तो पहले थर्टी फोर थाउजेंड पेरेंट्स को pr मिलना था एक साल में, अभी उसकी जगह थर्टी टू थाउजेंड पेरेंट्स को जो pr होने वाले हैं। यानी कि उनका भी फोकस है कि जो पेरेंट्स हैं वो ज़्यादा काम नहीं कर सकते वहाँ पर आकर, इसीलिए उनका टू थाउजेंड का जो नंबर था उसको कम किया गया है। और जो स्पाउसल और पार्टनर हैं उनका जो नंबर था उसमें टू थाउजेंड इंक्रीज़ कर दिया है। तो अभी आपको थोड़ा आइडिया लग गया होगा कि किस visa कैटेगरी में जाने से आपको बेनिफिट हो सकता है और कैसे आपको उसमें अप्लाई करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अगर आपके माइंड में अभी भी कोई क्वेश्चन है pr को लेकर तो आप नीचे दिए गए number nine double five one seven six triple zero one पे हमें कॉल कर सकते हैं। हमारी टीम आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा रेडी रहती है। आपसे सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट होती है कि आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अगर कोई बच्चा हमारे साथ अप्लाई करना चाहता है तो वो nine double five one seven six triple zero one पे अपनी क्वेरी, अपनी प्रोफाइल शेयर कर दे। जो भी बेस्ट ऑप्शन हो उसकी प्रोफाइल के रिलेटेड होंगी वो हमारी टीम आपको प्रोवाइड करेगी। Thank you so much इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। कल को एक नई वीडियो के साथ आपके सामने फिर हाजिर हूँगा। Thank you so much.